शिक्षक साथियों सादर नमस्कार। CG school portal पर आज बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट हुआ है दोस्तों। अगर आप अपने विद्यालय में शिक्षण के अलावा अन्य महत्वपूर्ण gatividhiyan बच्चों से करवा रहे हैं तो अब उन gatividhiyon को CG school portal पर बड़ी आसानी से अपलोड कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों, हम जानते हैं वह न्यू अपडेट क्या है। सबसे पहले आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद थ्री लाइन को क्लिक करके शिक्षक के कार्य में जाना है। यहाँ जाने के बाद देखिए दोस्तों, तीसरा ऑप्शन school की gatividhiyan एंट्री करें। यह न्यू ब्लिंक हो रहा है दोस्तों, यही नया अपडेट है। इस ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके समक्ष ये देखिए चार नए ऑप्शन मिलेंगे। पहला है gatividhiyan, दूसरा है निर्णायक मंडल में शामिल सदस्य, तीसरा है चयनित विद्यार्थियों के नाम और चौथा है हस्त पुस्तिका। आपको एक बात बता दूं दोस्तों, इस वर्ष आपको विद्यार्थियों से ये सभी gatividhiyan कराना अनिवार्य है। अब अनिवार्य होने के साथ-साथ अब आप इसे CG school portal पर बड़ी आसानी से अपलोड भी कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों, पहला ऑप्शन में क्लिक करके देखते हैं क्या है। पहला ऑप्शन में जाने के बाद देखिए यहाँ पर छः नए ऑप्शन और ओपन हो जाते हैं, जिसको हमें हाँ नहीं में जवाब देना है। तो पहला ऑप्शन है दोस्तों, school खुलने एवं पढ़ई तुहर द्वार 2.0 के क्रियान्वयन हेतु शाला प्रबंधन समिति की बैठक का आयोजन एवं तय एजेंडाओं पर कार्यवाहियाँ। तो दोस्तों, अगर आपने ये सभी कार्य किए होंगे तो हाँ करेंगे और नहीं है तो नहीं। तो मैं हाँ कर देता हूँ क्योंकि मेरे यहाँ कार्यवाहियाँ बन चुकी है। दूसरा है, क्या बच्चों के पढ़ने के लिए प्रतिदिन gatividhiyan आयोजित की जा रही है? तो इसमें भी मैं हाँ करूँगा। आप अपने स्तर पर करते जाएंगे दोस्तों। तीसरा है, क्या बच्चों द्वारा हस्त पुस्तिका तैयार की जा रही है? तो मेरे यहाँ हस्त पुस्तिका तैयार की जा रही है, हाँ करूँगा। चौथा है, क्या विद्यार्थी विज्ञान के प्रयोग कर रहे हैं? तो मेरे यहाँ विज्ञान का प्रयोग अभी नहीं कर रहे हैं। उसके बाद पांचवा है दोस्तों, क्या गणित की समझ विकसित करने पर आप विभिन्न gatividhiyon का आयोजन कर रहे हैं? तो यहाँ पर मैं हाँ करूँगा। उसके बाद है दोस्तों, क्या आपने विद्यार्थियों को छोटे-छोटे प्रोजेक्ट दिए हैं? तो अभी मैंने प्रोजेक्ट नहीं दिए हैं इसलिए मैं यहाँ नहीं कर देता हूँ। उसके बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपके समक्ष नोटिफिकेशन आ गया, सफलतापूर्वक एंट्री किया गया, ओके कर देंगे। उसके बाद दोस्तों अब हम दूसरे ऑप्शन में जाएंगे, निर्णायक मंडल में शामिल सदस्य। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये देखिए, शाला स्तर पर विभिन्न gatividhiyon पर निर्णय लेने हेतु निर्णायक मंडल में शामिल सदस्य। तो दोस्तों यहाँ पर हमें निर्णायक मंडल में जो शामिल सदस्य है उनको ऐड कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो ऐड करने के लिए हमें उनका नाम लिखना है, उनका मोबाइल नंबर और पद का चयन करना है। तो मैं यहाँ पर नाम लिख देता हूँ राम रतन, ये हो गया नाम दोस्तों। उसके बाद उसका मोबाइल नंबर डाल देंगे। तो उसका मोबाइल नंबर है ये देखिए, फिर पद का चयन करेंगे। पद है दोस्तों, देखिए पालक है कि निकट की शाला के शिक्षक है, रिटायर्ड शिक्षक, शिक्षा में रुचि लेने वाले हैं या शाला प्रबंधन समिति के सदस्य हैं। तो दोस्तों ये शाला प्रबंधन समिति के भी हैं और पालक से भी हैं, तो मैं पालक का ऑप्शन यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ देखिए सदस्य जोड़े लिखा हुआ है, आप सदस्य जोड़े ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर और सदस्य यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों दूसरा ऑप्शन भी ओपन हो गया। अगर आप और ऐड करना चाहें तो यहाँ पर आप सदस्य जोड़े ऑप्शन पर क्लिक करके ये देखिए यह बढ़ते जा रहा है। अब आप यहाँ से सबमिट करें ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो वह ये देखिए ऐड हो गया है, जुड़ गया है, नोटिफिकेशन आ गया, सफलतापूर्वक एंट्री किया गया। ओके, अब आप जाकर देख सकते हैं दोस्तों उसका नाम यहाँ पर ऐड हो चुका है। अगर आप इसे डिलीट करना चाहें तो ये डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक करके उसे डिलीट भी कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों वह डिलीट हो गया है। तो दूसरे ऑप्शन में आपको निर्णायक मंडल में शामिल को सदस्य कर, जो सदस्य है उसको ऐड करना है, और अगर आप डिलीट करके दूसरा ऐड करना चाहें तो आप उसे डिलीट करके दूसरा ऐड कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है चयनित विद्यार्थियों के नाम। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करेंगे तो ये देखिए गतिविधियां आ गई, कक्षा, सेक्शन और विद्यार्थी। गतिविधियां में क्या क्या है दोस्तों? पठन, हस्त पुस्तिका लीडर, विज्ञान प्रयोग, गणित, प्रोजेक्ट लीडर। तो दोस्तों आपको इसमें कक्षा का चयन करना है पहले, तो मैं यहाँ कक्षा का चयन कर लेता हूँ, कक्षा पाँच। उसके बाद यह रिफ्रेश होकर आएगा। रिफ्रेश होने के बाद दोस्तों पुनः आपको इस ऑप्शन पर जाना है। ये देखिए मैंने विज्ञान प्रयोग लिया हुआ है। तो उसके बाद हमें सेक्शन का चयन करना है, तो सेक्शन यहाँ पर ए डालेंगे। फिर रिफ्रेश होकर आ गया दोस्तों। रिफ्रेश होने के बाद हम पुनः इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। उसके बाद है विद्यार्थी चयन करें, तो यहाँ से आप विद्यार्थी का चयन कर सकते हैं, किस विद्यार्थी को विज्ञान प्रयोग में रखना चाहते हैं। चूँकि अभी मेरे यहाँ विज्ञान प्रयोग नहीं हो रहा है, किंतु वह ऑप्शन मेरे से क्लिक हो गया था, इस कारण मैं इस ऑप्शन को चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ से सूरज नामदेव, ये देखिए सूरज नामदेव, और यहाँ से हम सबमिट करना चाहें तो सबमिट कर सकते हैं। अगर आप अभी सबमिट नहीं करना चाहेंगे तो मत करिएगा। तो सबमिट करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगला ऑप्शन है दोस्तों हस्त पुस्तिका। तो मैं एक और बात बता दूं दोस्तों, यहाँ पर जो पांच ऑप्शन हैं, इन पांचों ऑप्शनों में आपको विद्यार्थी का चयन करना है। अब अगला ऑप्शन है हस्त पुस्तिका। हस्त पुस्तिका में जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर देखिए हस्त पुस्तिका का कवर पेज यहाँ पर आपको अपलोड करना है। और ध्यान रखेंगे यह ऐप एक एम बी तक का हो, यानी इसका साइज़ जो है एक एम बी का हो और वह J P G, J P E G और पी एन जी इस साइज़ का रहेगा। उसके बाद है hanste pustika की स्क्रीन पति प्रति, तो इस यह बीस एम बी का रहेगा दोस्तों, बीस एम बी तक आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। तो मैं अभी इस ऑप्शन को अगले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि मेरे पास अभी इसके प्रमाण, चूँकि इसका प्रमाण विद्यालय में मेरे पास नहीं है और मैं अभी अपने होम में हूँ, इसलिए इस फाइल को अभी अपलोड नहीं कर पाऊँगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही है। आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।